अगर आप Star Wars के फ़ैन हैं, ये जो स्मार्ट वॉच है आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। ये है Boba Fett special edition Star Wars Fossil automatic watch. ये एक बहुत ही स्पेशल वॉच है। Return of the Jedi movie आपने देखा होगा, ये 1983 में रिलीज़ हुआ था और इस मूवी में Boba Fett करके एक कैरेक्टर था और ये जो वॉच है उस कैरेक्टर पे बेस्ड है। और सबसे यूनिक चीज़ ये है कि ये जो वॉच है इसके सिर्फ 1983, वही ईयर जिसमें जो Return Of The Jedi movie launch हुआ था, उतने ही वॉचेस बने हुए हैं। अब ये जो 21 ज्वेल ऑटोमेटिक वॉचेस हैं ये लाइफ लॉन्ग तक लास्ट करते हैं। इन्हें सिर्फ आपको पहन के रखना है, ये ऑटोमेटिकली अपने आप को वाइंड करते हैं। चलिए इसे चेक करते हैं, देखते रहिए। तो ये है Star Wars Fossil watch, join the dark side. अगर आप Star Wars के फ़ैन हैं तो ये जो वॉच है आपको काफ़ी पसंद आने वाला है, Return Of The Jedi. वैसे ये जो बॉक्स है इसे मैं खोलता हूँ। ये देखिए, ये लिमिटेड एडिशन वॉच है और ये है इसकी एक्चुअल पैकिंग। वैसे यहाँ पर ये छोटा सा ड्रॉवर है जिसमें ये बॉक्स है। ये basically Star Wars theme follow कर रहा है। तो इसके अंदर ये कार्ड है, सर्टिफिकेट ऑफ ऑथेंटिसिटी। ये जो वॉच है ना, ये एकदम यूनिक टाइप का वॉच है और बहुत ही लिमिटेड इस प्रकार के वॉचेस आपको दुनिया भर में मिलने वाले हैं। ये है मेन बॉक्स, इसे मैं बाहर निकाल देता हूँ। अब ये जो बॉक्स है ये भी काफ़ी प्रीमियम लेवल का है। यहाँ पे देखिए मेटल पर टेक्स्ट लिखा हुआ है Star Wars and Fossil limited edition, और वैसा ही फील मिलता है Star Wars का फील। अब मैं इसे खोलने वाला हूँ, ध्यान से देखिए और सुनिए क्योंकि मैं इसे एक बार खोल चुका हूँ। रेडी? तो आपने सुना Star Wars इफेक्ट। और ये देखिए Return Of Jedi 1983 यहाँ पे लिखा हुआ है। ये मेटल का है और इसे मैं यूज़ कर सकता हूँ। ये देखिए, इसे मैं कहीं पर भी पिन कर सकता हूँ, टी शर्ट के ऊपर, शर्ट के ऊपर। और ये है वॉच जो कि काफ़ी अमेजिंग वॉच है। ये देखिए, ये एक्चुअली एक ऑटोमेटिक वॉच है। तो इसके ऊपर ये जो फिल्म लगा हुआ है इसे मैं निकाल देता हूँ। ऑटोमेटिक यहाँ पे लिखा हुआ है। इसका जो डायल है एकदम यूनिक टाइप का है। ये Boba Fett वेरिएंट है, 5 ATM water resistant है और नीचे से ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। यहाँ पर भी Star Wars का स्टिकर लगा हुआ है। इनफैक्ट अगर ये नहीं होता तो जो ऑटोमेटिक मैकेनिज्म है वो आपको दिख जाता, लेकिन इसे ऐसा लुक दिया हुआ है। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ जो कि आप नोट करेंगे, यहाँ पर 1208 ऑफ 1983 लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि दुनिया में सिर्फ 1983 इस प्रकार के वॉचेस बने हुए हैं, जिनमें से ये जो वॉच है इसका जो मैन्युफैक्चरिंग नंबर था वो है 1208। इसी से आपको आइडिया मिल गया होगा कि ये जो वॉच है कितना यूनिक है। इस प्रकार के वॉचेस बहुत ही कम है दुनिया भर में और ये थोड़ा सा हैवी भी है, मैं इसे फील कर पा रहा हूँ। और फिनिशिंग अगर आप देखें तो काफ़ी बढ़िया है। Boba Fett, वो जो Star Wars का कैरेक्टर है उसके बारे में जानकारी है, तो उसका जो helmet है उसी प्रकार का फिनिशिंग यहाँ पर दिया हुआ है। ये देखिए, एंड जो स्ट्रैप है इसकी क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है, ये जेन्युइन लेदर से बना हुआ है और यहाँ पे देखिए रेड कलर दिया हुआ है। तो ओवरऑल बहुत ही अमेजिंग वॉच है, मुझे तो ये काफ़ी पसंद आया। इसके अलावा बॉक्स में यहाँ पर Star Wars लिखा हुआ है। तो बेसिकली इतना ही है और कुछ नहीं है इसमें। इन केस अगर आप ये वॉच यूज़ नहीं कर रहे हैं तो ये एक काफ़ी बढ़िया केस है इस वॉच को स्टोर करने के लिए। इसकी जो बॉडी है ये मेटल की बनी हुई है और जो ग्लास है ये थोड़ा सा कर्व्ड है। इस वॉच का जो डिज़ाइन है ये Boba Fett कैरेक्टर जो है Star Wars में उनसे इंस्पायर्ड है। खास चीज़ जो कि आप इमीडिएटली नोटिस करेंगे, ये जो सेकंड है देखिए किस प्रकार से यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये मैकेनिकल वॉच है, ऑटोमेटिक मैकेनिकल वॉच। और टाइम देखने के लिए यहाँ पे देखिए जो टू लिखा हुआ है यहाँ पर आवर, और ये जो हैंड है ये बेसिकली मिनट्स का हैंड है, सेकेंड्स यहाँ पर आपको दिख जाएगा और 24 आवर्स फॉर्मेट भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। यहाँ पर ये क्राउन दिया हुआ है, ये जो क्राउन है इसे यूज़ करके आप जो टाइम है इसे एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से। तो ये देखिए मैंने इसे हाथों में पहन लिया है, काफ़ी अमेजिंग लगता है। येस थोड़ा सा भारी है लेकिन इसका जो लुक्स है मुझे ये काफ़ी पसंद आया है। और जो टाइम है इसे मैंने अब सेट भी कर दिया है। देखिए जो ऑटोमेटिक वॉचेज़ होते हैं ये एक तरह से लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, प्लस एवर रेडी होते हैं। मतलब कि मान लीजिए अगर आपने ये जो वॉच है इसे यूज़ नहीं किया है, जो कांटा है ये रुक गया है, आप थोड़ा सा इसे शेक कीजिए, ये अपने आप को सेल्फ वाइंड करेगा और इसमें ऑटोमेटिकली पावर आ जाएगा और जो सेकेंड्स है वो घूमना शुरू हो जाएगा। उसके बाद में ये जो वॉच है इसे आपको पहन के रखना है। दिन भर की जो एक्टिविटीज़ है उसके दौरान ये अपने आप को ऑटोमेटिकली वाइंड करता रहेगा। जब ये फुली वाइंड हो जाता है तो तकरीबन इसमें 48 आवर्स का रिजर्व पावर आ जाता है। मतलब कि दो दिन तक अगर आप इसे यूज़ नहीं कर रहे हैं तो भी ये चलता रहेगा। 10 टू 20 सेकेंड्स तक अगर शेक करेंगे तो आपको तकरीबन तीन से चार घंटे का पावर रिजर्व मिल जाएगा। तो मुझे खास करके जो ऑटोमेटिक वॉचेज़ हैं काफ़ी पसंद है। अगर आप ये प्रोडक्ट ख़रीदना चाहते हैं, वैसे इस प्रकार के जो स्पेशल एडिशन वॉचेज़ हैं इनके और भी मॉडल्स अवेलेबल हैं। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आपको प्राइसिंग के बारे में जानकारी भी मिल जाएगा। देखते रहिए।